आप में से बहुत सारे लोगों का एक सवाल होता है कि सर कठिन परिश्रम तो मैं करता हूं लेकिन परिणाम नहीं मिलता, क्योंकि बचपन से ये लाइन सुनी भी बहुत है, कठिन परिश्रम सफलता की कुंजी है। तो आखिर ये फिर बच्चा परेशान होता है कि यार कठिन परिश्रम करके भी वो सफलता मिल क्यों नहीं रही जिसके इंतजार में इतने लंबे समय से हैं हम। एक छोटे से एग्जाम्पल के साथ इस बात को समझने की कोशिश करते हैं। मान लो आपने अपने किसी समवन स्पेशल के साथ एक घंटे की मीटिंग का समय जो है वो मुकर्रर किया है और वो समय है शाम को पांच बजे। अब आप उस जगह पे पहुंच चुके हैं पौने पांच पे। पौने पांच से पांच बजे का जो समय है, जो इंतजार की घड़ियां हैं, जो आपकी आंखें उनके दीदार को तरस रही हैं, वो आपको बहुत HARD WORK लग सकता है। शायद वो पंद्रह मिनट लगे कि यार ये कितना लंबा समय है कि ये खत्म ही नहीं हो रहा। आप बार बार घड़ी देख रहे हैं, बार बार घड़ी देख रहे हैं, घड़ी देख लेने से टाइम की स्पीड नहीं बढ़ेगी, बट वो लग रहा है कि यार ये पंद्रह मिनट कितना लंबा समय है। लेकिन जैसे ही उनको दीदार हुआ और उसके बाद जो है मुलाकात का दौर शुरू हुआ, वो एक घंटा कब निकल जाता है आपको पता ही नहीं लगता। जैसे ही छह बजे आप कहते हो यार अभी तो आए थे, ये समय कैसे निकल जाता है पता ही नहीं लगता। क्यों नहीं पता लगा? इस डायनेमिक्स को समझने की कोशिश करिए। Whenever you enjoy something, वो आपको कभी भी HARD WORK नहीं लगता, बिकॉज वो पंद्रह मिनट जो इंतजार का समय था आप उसको एंजॉय नहीं कर रहे थे। आप बड़े बेचैन, परेशान, हैरान, आएंगे कि नहीं आएंगे, हैं जिनके जिनको बुलाया है, तो उस दौरान आप बहुत बेचैन परेशान हैं और वो आपको समय बड़ा लंबा लग रहा है। लेकिन जैसे ही उनका दीदार हुआ उसके बाद का समय तो मतलब बहुत तेजी से निकल गया। शायद दो घंटे निकल जाएं तो भी आप यही कहोगे कि यार दो घंटे कैसे निकल गए पता ही नहीं चला। तो इसका मतलब कि भाई आप जब किसी भी प्रोसेस को एंजॉय करते हैं वो आपको कभी भी कठिन परिश्रम नहीं लगता। इसीलिए जब आप टॉपर्स से या किसी भी फील्ड में जो सफल लोग हैं उनसे लोग पूछते ही नहीं आपका तो शेड्यूल बहुत बिजी है, आप इतने घंटे काम करते हैं, आपको तो बहुत थकावट होती होगी। वो लोग बड़े रिलैक्स्ड होकर आंसर करते हैं, नहीं हमें तो ऐसा बिल्कुल नहीं लगता, because for them their jobs are joy of being. वो जो हैं वही काम कर रहे हैं, मतलब जो उनका दिल करता है, जो काम वो कर रहे हैं उसमें वो पूरी तरीके से वो जॉय ऑफ बीइंग है, उनके होने का आनंद है उसमें, वो उससे अलग नहीं है। लेकिन ज्यादातर लोगों के लिए दुनिया में जॉब जो है वो जूस ऑफ ब्लड है। उनको लगता है कोई खून ही चूस रहा है, कब पांच बजे कब ऑफिस से छूटूं। जो स्कूल में है वो बेचारा स्कूल की फाइनल घंटी का इंतजार कर रहा है कि कब वो घंटी बजे। अगर आप स्कूल्स में कैमरे लगवा दो ना मतलब, और आप रिकॉर्ड करो कि जब बच्चे स्कूल में घुस रहे हैं, एंटर कर रहे हैं, तब उनके चेहरे पे क्या एक्सप्रेशंस हैं, और जब वो स्कूल से बाहर आ रहे हैं तो क्या एक्सप्रेशंस हैं, आपको डायनेमिक समझ आ जाएगा।
आपको डायनेमिक समझ आ जाएगा। School is a place for learning, and if I am convinced that today I am going to learn something new, I should definitely be very much excited. But probably we have never been excited. और वो सिर्फ स्कूल तक खत्म नहीं होता, कॉलेज में भी आप आते हो तो वहां पे भी शुरू हो जाता है कि भाई इतने परसेंट अगर अटेंडेंस नहीं होगी तो आपको फाइनल एग्जाम में बैठने नहीं देंगे। इसका मतलब कि वहां भी विदाउट प्रेशर, यानी किसी तरह का फियर दिए बिना हम स्कूल कॉलेज में भी नहीं जाते। Means what, the learning probably has not been that exciting process for us. But जब शायद आप इन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन में आते हैं तो यहाँ मामला पूरी तरीके से बदल जाता है। ये एप्टीट्यूड टेस्ट है, यहाँ पे आपकी वर्बल एबिलिटी यानी शब्दों के साथ योग्यता, यानी जिसको आप इंग्लिश कह लेते हैं, वो टेस्ट करी जाती है। यहाँ पे आपकी क्वांटिटेटिव एबिलिटी चेक होती है, यहाँ पे आपकी रीजनिंग स्किल्स चेक होती है, यहाँ आपकी जनरल अवेयरनेस जो है उसकी समझ को टेस्ट किया जाता है कि आप जिस दुनिया में रहते हैं वहाँ के बेसिक्स को समझते हैं या नहीं समझते, चाहे वो हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स है, हमारे साइंसेज हैं बेसिक, इसकी टेस्टिंग होती है। ये आपकी अवेयरनेस की टेस्टिंग है। तो you should enjoy this process कि शायद स्कूल के दिनों में जिन चीज़ों को मैंने एंजॉय करके नहीं पढ़ा, अब मौका मिला है उन चीज़ों को एंजॉय करने का। और एक बार अगर आप एंजॉय करना सीख गए तो शायद आपकी दो तीन चार नौकरियां भी लग सकती हैं जो अलग-अलग कॉम्पिटिटिव स्ट्रीम में प्रिपरेशन कर रहे हैं। और आपने ये देखा भी है कि बहुत सारे ऐसे एस्पायरेंट्स होते हैं जिनकी कई सारी जो जॉब्स हैं वो क्लियर होती हैं एक ही साल के प्रिपरेशन में, बिकॉज वो पूरी तरीके से उस प्रिपरेशन में थे। तो आप सभी से यही निवेदन है कि भाई जहां रहो वहां पूरी तरीके से रहना सीख लो, जिंदगी काफी हद तक आसान हो जाती है और फिर आपको जिंदगी में आनंद आने लगता है। और जब आप प्रोसेस को एंजॉय करते हैं तो फिर एक्सेल करना लाजमी है। इसी बात के लिए आइंस्टीन साहब की भी एक लाइन मुझे याद आ रही है, उनसे बड़ा रिलेटिविटी को जब एक्सप्लेन करने के लिए कहा जाता था, you know the please explain the abstruse theory of relativity, तो बड़े फनी अंदाज में उन्होंने ये इलस्ट्रेशन दिया था that if you are sitting with a pretty girl for one hour it seems like a second, but when you are sitting on a hot stove for a second it seems like one hour. तो वही वाली बात है, इसको आपको समझना है। जैसे ही आप एंजॉय करोगे आपको एक्सेल करने से कोई नहीं रोक सकता, आप जो भी कुछ कर रहे हैं। Thank you.